Hello dear students, welcome to Yash Academy Karad. JEE main 2023 chemistry में 90 प्लस स्कोर करने की Best Strategy क्या होनी चाहिए, इसके बारे में इस वीडियो में मैं बात करना चाहता हूँ। कल से आपकी JEE main 2023 first session start होने वाला है। देश भर के सभी उम्मीदवारों को ये ध्यान में रखना चाहिए कि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। एंट्रेंस एग्ज़ाम में सफलता का मूल सार सही स्ट्रैटेजी के साथ की गई कड़ी मेहनत है। अगर आपको अच्छा गुण और स्कोर करना चाहिए तो दो बातें होनी चाहिए, एक स्ट्रैटेजी और दूसरी कड़ी मेहनत। आपको मालूम है कि एनटीए ने एनआईटी, आईआईटी और अन्य केंद्रीय वित्त पोषित तकनीकी संस्थानों means centrally funded technical institutes में बीटेक प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए JEE main 2023 24 जनवरी 2023 से परीक्षा शुरू हो रही है। सभी छात्रों को Yash Academy कराड़ की तरफ से शुभकामनाएँ। आपको मालूम है कि 24 जनवरी से 31 जनवरी तक ये एग्ज़ाम चलने वाली थी, लेकिन उसमें कुछ बदलाव लाया है। डेट्स पेपर वन के लिए JEE main 2023 परीक्षा की तारीखें आपको मालूम होनी चाहिए 24 जनवरी, 25 जनवरी, 29 जनवरी, थर्टी, थर्टी फर्स्ट जनवरी and February first, twenty six, twenty seventh, twenty eight ये गैप रहेगा। Chemistry में आपको 90 प्लस और उसके ऊपर मार्क होनी चाहिए कि जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं। Periodic table and representative elements. Periodic table अगर आप देखें तो रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स हो या एस ब्लॉक एलिमेंट्स हो, पी ब्लॉक एलिमेंट्स हो और D and F block elements हो, अच्छी तरह से देखो, पढ़ो। एग्ज़ाम में इस टॉपिक पर कम से कम तीन questions, three questions, minimum three questions may be asked in JEE main examination.
Then transition elements and coordination chemistry, ये जो transition elements D and F block elements particularly and coordination compounds और Chemistry, ये, अ, इस एग्ज़ाम में इसके ऊपर भी 3 क्वेश्चंस आ सकते हैं। Then atomic structure minimum 2 questions, chemical bonding 2 questions, thermodynamics 2 questions, chemical and ionic equilibrium 2 questions, solid state and surface chemistry 2 questions, aldehydes and ketones 2 questions. So these are the important topics or chapters for JEE main examination. अगर ये चैप्टर्स आप अच्छी तरह से पढ़ोगे तो अच्छा स्कोर करोगे। अच्छा स्कोर करने के लिए कुछ बातों का ध्यान में रखना चाहिए। क्या बातें? पहली बात यह है कि make daily practice of solving problems. हर दिन ये आपको करना चाहिए। अनुमान का सही उपयोग करना चाहिए एमसीक्यू सॉल्व करते समय। You have to solve previous year questions papers और during the examination period you have 3 subjects, physics, chemistry and maths. So try to solve chemistry first. म्हणजे या 3 सब्जेक्टमधून Chemistry हा सब्जेक्ट पहिल्यांदा सोडवण्याचा प्रयत्न करा की जेणेकरून तुम्हाला पुढचे सगळे मॅथ्स आणि फिजिक्स हे सोडवताना टाईम मॅनेजमेंटचा विचार करता येईल आणि ते सोडवताना कुठली अडचण येणार नाही. यासाठी the best book you use N C R T. N C R T का जो बुक है वो अच्छी तरह से पढ़ो, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस उसमें से ही आते हैं। आज तक का, अ, यही अनुमान है। तो मेरे छात्रों को best wishes for JEE main 2023. Thank you.